Good morning everyone. I am your English teacher Asarani. This is your third chapter. Punishment of the Moon. This is Lord Ganesh. बच्चो, क्या आपको पता है कि हम सभी Lord Ganesh का बर्थडे कब सेलिब्रेट करते हैं? चलिए मैं बताती हूँ. हम सभी Lord Ganesh का बर्थडे गणेश चतुर्थी वाले दिन सेलिब्रेट करते हैं. बच्चो, एक बार Lord Ganesh अपने वाहन मुसक पर बैठ कर अपना बर्थडे सेलिब्रेट करने के लिए धर्थी पर गएं. वहाँ पर भक्तों ने तरह तरह की मिठाईयों का भोग चड़ाया था. बच्चो, Lord Ganesh को सभी मिठाईयों में सबसे ज़्यादा मोदग जिसे हम लड़ू भी कहते हैं पसंद था. Lord Ganesh ने पेट भर कर मोदग खाया. साम हो गई. अभी तकवे खाते रहें. आस्मान में चान निकल आया. अब Lord Ganesh को घर जाने की याद आई. Lord Ganesh खाने के बाद इतने ज़्यादा भारी हो गए थे कि उनका वाहल मुसर उन्हें बैठा कर चल नहीं पा रहा था. तबी अचान उनके मार्ग पर एक स्नैक आ गया. मुसर इस्नैक को देखकर डर गया और वो डर के मारे इधर उधर भागने लगा. Lord Ganesh नीचे गिर गए या सर्चान बादों के पीछे से देखकर हसने लगा. इस पर Lord Ganesh क्रोधित हो गए, चंद्र को भी अपनी गलती का एहसास हुआ और अपनी जान बचाने के लिए घर जाकर दरवाजा बंग कर लिया. Lord Ganesh चंद्र का पीछा करते हुए उसके दरवाजे के बाहर खड़े रहें. बच्चों कई दिन और राध बिद गए लेकिन चंद्र बाहर नहीं आया. विनार चंद्रमा के राध में कोई लाइट नहीं होती थी, उस समय बिजली भी नहीं थी. सभी लोगों ने परिशान होकर Lord Ganesh से प्रातना थी. लोड गणेश को भी दुख हुआ और सोचा की चंद्र की गलती की सजा इंको क्यों दी जाए, लेकिन चंद्र को तो सजा मिलेगी. इसके लिए Lord Ganesh ने एक समझोता किया और चंद्र को बुलाया, और कहा कि तुम्हें मेरे बर्च्रे पर हसने की कीमत चुकानी पड़ेगी. तुम थोड़ा थोड़ा करके बढ़ोगे जब तक की पूरा गोल नहीं हो जाते और अगले पंधर दिन के लिए तुम थोड़ा थोड़ा करके घटोगे जब तक की तुम गायब नहीं हो जाते. बच्चो जब आस्मान में चांद पुरा दिखाई देता है तो उसे हम पूर्णिमा कहते हैं और जिब दिन चांद नहीं दिखाई देता उसे हम अमावस्या की रात कहते हैं. I hope children you understand this chapter very well. Okay, thank you.